फिल्म की शुरुआत में तीन नॉर्वेजियन दोस्त अर्थात थॉमस, जोहाना और कल्ले एक कार में हैं। वे वोल्डा यूनिवर्सिटी कॉलेज में पढ़ते हैं और एक कॉलेज प्रोजेक्ट के रूप में शहर में हाल ही में हुए भालू के हमलों के बारे में एक वृत्तचित्र बनाने के लिए बाहर हैं। कल्ले उनके अध्ययन के सभी फुटेज की शूटिंग के लिए जिम्मेदार कैमरामैन है। तीन ड्राइव उस स्थान पर जाते हैं जहां एक भालू का शव मिला है और स्थानीय शिकारियों का साक्षात्कार लेते हैं। दिलचस्प बात यह है कि सभी शिकारियों की एक ही टिप्पणी है, उनका दावा है कि भालू के ट्रैक अजीब और बनावटी दिखते हैं और मान लेते हैं कि नॉर्वेजियन वाइल्ड लाइफ बोर्ड के प्रमुख फिन होगन कुछ छिपा रहे हैं। शिकारी हंस नाम के एक साथी शिकारी के लिए अपनी आपसी नफरत भी साझा करते हैं, जिस पर उन सभी को शक है। टिप्पणियां छात्र के वृत्तचित्र को और अधिक रोचक बनाती हैं, इसलिए वे हंस पर अधिक शोध करने का निर्णय लेते हैं। उन्हें पता चलता है कि हंस एक कैंप के मैदान में रहता है और अपने पड़ोसी का साक्षात्कार लेता है। पड़ोसी के अनुसार हंस ज्यादातर रात बाहर रहता है और सूर्योदय तक वापस नहीं आता है। समूह उस दिन उनके घर लौटने का इंतजार करता है। जब वे अंत में उससे मिलते हैं तो वे उसके साथ उसके एक रात के रोमांच में रहने की अनुमति मांगते हैं। हालांकि हंस ने इस विचार को सख्ती से नकार दिया और उन्हें दूर जाने के लिए कहा। तीनों ने हंस की कार पर एक संभावित भालू के हमले के निशान देखे और उसे फिल्माया। वे यह जानने के लिए अड़े हुए हैं कि हंस रात में क्या करता है, इसलिए वे अपनी वैन के पास अपनी कार में तब तक प्रतीक्षा करते हैं जब तक कि अंधेरा न हो जाए। रात में हंस अपनी कार में बैठ जाता है और भाग जाता है क्योंकि समूह उसका पीछा करता है। वे पूरी रात उसकी कार के पीछे चलते हैं और अगले दिन उसे एक नौक पर चढ़ते हुए देखते हैं। समूह भी नौक पर चढ़ने का फैसला करता है। जब वे गंतव्य तक पहुंचते हैं तो वे फिर से एक होटल में उसका पीछा करते हैं। अंत में रात में वे उसे अपनी कार में बैठते हुए देखते हैं और भाग जाते हैं। तीनों जानते हैं कि यह पता लगाने का यह उनका मौका है कि वह क्या कर रहा है, इसलिए वे उसका बारीकी से अनुसरण करते हैं। हालांकि वे एक गेट पर पहुंचने के बाद उसे खो देते हैं जो कहता है कि आगे का प्रवेश निषिद्ध है। लेकिन संकेत समूह को नहीं रोकता है क्योंकि वे गेट खोलते हैं और अंदर जाते हैं, यह जानते हुए कि हंस भी है। वे एक अंधेरे और शांत जंगल में पहुंचते हैं और शिकारी की तलाश के लिए कार से बाहर निकलते हैं। अजीब तरह से शांत जंगल समूह को परेशान करता है, लेकिन वे पीछा नहीं छोड़ते। अचानक एक जोर से चीखने की आवाज सुनाई देती है और पास में एक तेज रोशनी चमकती है। समूह अपने ट्रैक में जम जाता है, यह देखने से भी डरता है कि यह क्या है। तभी घबराया हुआ हंस उनके पास जल्दबाजी में आता है और उन्हें भागने के लिए कहता है। समूह उससे पूछताछ किए बिना भागने लगता है। कोई अज्ञात संस्था उनका पीछा कर रही है, हालांकि कॉलेज के छात्रों को पता नहीं क्या। अज्ञात इकाई लगभग थॉमस को पकड़ लेती है और उसे इस प्रक्रिया में शामिल कर लेती है, लेकिन समूह हंस की कार में भागने का प्रबंधन करता है। हंस पूरी यात्रा के दौरान शांत रहता है, लेकिन आश्चर्यजनक रूप से स्वीकार करता है जब समूह उसे शिकार के लिए शामिल होने के लिए कहता है। फिर वे बताते हैं कि जो इकाई पहले उनका अनुसरण करती थी वह स्कैंडिनेवियाई लोक कथाओं से एक पौराणिक प्राणी है जिसे ट्रोल कहा जाता है। ट्रोल अलग अलग चट्टानों, पहाड़ों या गुफाओं में रहते हैं। हंस उन्हें बदसूरत और धीमे धीमे प्राणी बताते हैं। वे हमेशा रात में बाहर आते हैं क्योंकि प्रकाश उन्हें चट्टानों में बदल देता है। ट्रोल्स ईसाई धर्म के विरोधी हैं और ईसाई धर्म को मानने वाले लोगों के खून को दूर से ही सूंघ सकते हैं। हंस अंत में कबूल करता है कि वह भालू शिकारी नहीं बल्कि ट्रोल शिकारी है। उनकी कार पर एक विशाल लाइट लगी हुई है जिसका इस्तेमाल वह ट्रोल्स को पत्थर में बदलने और उन्हें मारने के लिए करते हैं। समूह हंस की कहानी पर विश्वास नहीं करता है, लेकिन एक साहसिक कार्य पर उसके साथ जाने के लिए सहमत है।
अगली रात हंस समूह को अपने साथ ट्रोल शिकार पर ले जाता है। जाने से पहले वह उन्हें ट्रोल की गंध उनके शरीर पर रगड़ता है ताकि ट्रोल्स इंसानों को सूंघ न सके। हंस के पास एक फ्लैशगन है जो शक्तिशाली यूवी किरणों को बाहर निकालती है और वे अंत में जंगल की ओर अपना रास्ता बनाते हैं। बाद में हंस को किसी ऐसे व्यक्ति का फोन आता है जो उसे ट्रोल के रक्त का नमूना लेने के लिए कहता है। कुछ देर चलने के बाद वह समूह को एक जगह रुकने को कहता है। वह टोल को उनके छिपने से बाहर निकालने की योजना बना रहा है, इसलिए वह समूह छोड़ देता है और आगे अकेले जंगल में चला जाता है। जैसे ही तीनों हंस के लौटने का इंतजार करते हैं, वे यह मानने लगते हैं कि हंस सिर्फ कहानियां बना रहा था। लेकिन अचानक एक जोर की गड़गड़ाहट सुनाई देती है। पेड़ कांपने लगते हैं और उनके बीच से तीन सिर वाला एक विशाल प्राणी निकलता है। समूह घबरा जाता है और अपनी कार की ओर दौड़ना शुरू कर देता है, जबकि ट्रोल उनका पीछा करता है। वे अंत में कार तक पहुंच जाते हैं, लेकिन ट्रोल उनकी गंध का पीछा करते हुए वहां पहुंच जाता है। शुक्र है, हंस प्राणी के लिए तैयार है और अपनी कार पर लगी रोशनी से उसे चमकाता है। समूह को आश्चर्यचकित करते हुए प्राणी तुरंत पत्थर में बदल जाता है। थॉमस, जोहाना और काल्ले इस तरह के एक शानदार प्राणी को पाकर उत्साहित हैं और मानते हैं कि वे कैमरे के फुटेज के कारण रातों रात प्रसिद्ध हो जाएंगे। हंस हालांकि समूह में उसे यह नहीं बताने के लिए पागल है कि वे ईसाई धर्म के अनुयायी हैं, इसलिए ट्रोल सूंघ कर उनका पीछा कर सकता था। हालांकि तीनों का कहना है कि उनमें से कोई भी ईसाई धर्म का पालन नहीं करता है। हंस अंत में खुलासा करता है कि उसे शिकार के लिए पर्याप्त भुगतान नहीं मिलता है और वह अब अपने जीवन को खतरे में नहीं डालना चाहता है। वह ट्रोल्स के बारे में सच्चाई को दुनिया के सामने लाना चाहते हैं और इसीलिए उन्होंने उन्हें यहाँ लाने के लिए हामी भरी। अगली सुबह नॉर्वेजियन वाइल्ड लाइफ बोर्ड के प्रमुख फिन घटनास्थल पर पहुंचते हैं। समूह को पता चलता है कि फिन वास्तव में ट्रोल सिक्योरिटी सर्विस टीएसएस के लिए काम करता है। नॉर्वे की सरकार नहीं चाहती कि दुनिया को जीव के अस्तित्व के बारे में पता चले, इसलिए उन्होंने ट्रोल से जुड़ी किसी भी समस्या को हल करने के लिए एक गुप्त समिति टीएसएस का गठन किया है। हंस एक आधिकारिक ट्रोल शिकारी है जिसे मनुष्यों के करीब आने वाले ट्रोल्स को मारने के लिए नियुक्त किया गया है। इसलिए ट्रोल्स की मौतों को छिपाने के लिए वे इसे भालू के हमले की कहानियों के साथ कवर करते हैं। भालू के हमले की अब तक की हर खबर किसी न किसी ट्रोल्स की मौत को छुपाने वाली रही है। हंस ने खुलासा किया कि पिछले कुछ हफ्तों से ट्रोल सामान्य से अधिक आक्रामक हो गए हैं और टीएसएस इसका कारण जानना चाहता है। इसलिए उन्होंने बीती रात ट्रोल के रक्त का नमूना लेने को कहा, लेकिन हंस असफल रहे। इसलिए वह आज फिर शिकार के लिए जाना चाहता है। फिन को पता चलता है कि छात्र पूरी बातचीत को फिल्मा रहे हैं और उन्हें चेतावनी देते हैं कि उन्हें फुटेज रखने की अनुमति नहीं दी जाएगी, लेकिन चेतावनी तीनों को नहीं रोकती है। रात में वे जीव का शिकार करने के लिए एक अलग स्थान पर जाते हैं। जब वे वहां पहुंचते हैं तो हंस ट्रोल्स को आकर्षित करने के लिए एक भेड़ को चारा के रूप में इस्तेमाल करते हैं। विचार काम करता है और थोड़ी देर के बाद एक अलग तरह का ट्रोल प्रकट होता है और भेड़ को खाने लगता है। हंस एक धातु के सूट में तैयार होता है और एक सिरिंज प्राप्त करता है। फिर वह अपने रक्त के नमूने लेने की कोशिश करने के लिए बहादुरी से प्राणी के पास जाता है। हंस खून निकालने में कामयाब हो जाता है, लेकिन इस प्रक्रिया में ट्रोल को गुस्सा आता है। यह हंस पर हमला करता है और आसानी से उस पर हावी हो जाता है। यह आदमी को खाने की भी कोशिश करता है, लेकिन धातु का सूट इसका विरोध करता है। हंस मृत खेलता है, जिससे ट्रोल निकल जाता है। तीनों उसके पास आते हैं और उसकी मदद करते हैं। हंस जल्दी से ट्रोल का पीछा करता है और अपनी रोशनी चमकाकर उसे मार देता है। अगले दिन वे रक्त के नमूने लेकर प्रयोगशाला में जांच करवाते हैं और पता लगाते हैं कि कुछ दिनों के बाद उन्हें परिणाम मिल जाएगा।
समूह फिर एक साथ दूसरे मिशन के लिए निकल जाता है। वे कई गिरे हुए पेड़ों को देखते हैं और समझते हैं कि यह एक ट्रोल का काम है। वे ट्रोल के नक्शे कदम पर चलते हैं और एक परित्यक्त खदान में पहुँच जाते हैं। लेकिन इससे पहले कि वे खदान से बाहर निकल पाते, ट्रोल्स का एक परिवार उनका रास्ता रोककर प्रवेश करता है। समूह डर से परे है, खासकर कैमरामैन कल्ले, जो डर से कांप रहा है। वह कबूल करता है कि वह ईसाई धर्म में विश्वास करता है, जिससे समूह और अधिक परेशान हो जाता है। इस बीच ट्रोल्स को काले की गंध आ जाती है और वे ग्रुप पर हमला कर देते हैं। वे किसी तरह खदान से बाहर निकलने के लिए यूवी लाइट का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कल्ला को जीप खींच लेते हैं। थॉमस और जोहाना ज़मीन पर बैठ जाते हैं, अपने दोस्त की मौत को संसाधित करने में सक्षम नहीं होते हैं। वे उसका टूटा हुआ कैमरा लेते हैं और हंस के ट्रेलर पर वापस जाते हैं। कुछ दिनों के बाद, वे एक नए मुस्लिम कैमरामैन को नियुक्त करते हैं। यह सुनिश्चित नहीं होता कि प्राणी उसकी गंध पर कैसे प्रतिक्रिया देगा। फिन ने फिर से हंस को फ़ोन किया। इस बार उसे सबसे खतरनाक ट्रोल को मारने का काम सौंपा, जिसे जोतनार कहा जाता है, जो आसानी से 50 माइनस सौ मीटर लंबा होता है। हंस जानता है कि इस ट्रोल को मारना सबसे कठिन होगा, इसलिए वह इसे दूर रखने के लिए अपनी वैन को तेज धातुओं से अपग्रेड करता है। समूह ट्रोल की तलाश में पहाड़ों की यात्रा करता है। उनका पीछा करने पर उन्हें लैब से एक कॉल आती है जो बताती है कि ट्रोल्स को रेबीज है। यही कारण है कि वे पिछले एक महीने में अत्यधिक आक्रामक हो गए थे। समूह को याद है कि थॉमस को पहली बार ट्रोल का सामना करने पर काट लिया गया था, इसलिए उन्हें डर है कि उसे भी रेबीज हो सकता है। थॉमस का दावा है कि उनके वापस आने के बाद उनका परीक्षण किया जाएगा। तभी वे जोतनार ट्रोल को अपनी वैन की ओर बढ़ते हुए देखते हैं। दुर्भाग्य से वैन की घुड़सवार रोशनी ठीक उसी समय काम करना बंद कर देती है। हंस एक योजना के बारे में सोचता है और एक ईसाई भजन गाना शुरू कर देता है, ट्रोल को भ्रमित करता है और उसे अपनी ओर आकर्षित करता है। वे इस अवसर को दूर भगाने के लिए लेते हैं। थोड़ी देर बाद हंस रोशनी को ठीक करने का प्रबंधन करता है। वे ट्रोल के पैर के ठीक नीचे से ड्राइव करते हैं और अंत में इसे रोशनी के साथ फ्लैश करने का प्रबंधन करते हैं। ट्रोल पत्थर में बदल जाता है और ज़मीन पर गिर जाता है और समूह को राहत मिलती है। थॉमस डॉक्यूमेंट्री के फुटेज के साथ हार्ड ड्राइव अपने पास रखता है। तभी फिन और उसके आदमी आते हैं और उनसे कैमरा और हार्ड ड्राइव छीनने की कोशिश करते हैं। थॉमस पागलपन से उन दोनों को छीन लेता है और अपने दोस्तों को पीछे छोड़कर भाग जाता है। थोड़ी देर बाद वह एक सड़क पर पहुँचता है और देखता है कि एक ट्रक उसकी ओर जा रहा है। स्क्रीन काली होने पर सीन कट जाता है। एक उपसंहार हमें बताता है कि घटना के बाद कभी किसी ने छात्रों से नहीं सुना, लेकिन हम यह मान सकते हैं कि ट्रक से किसी ने थॉमस से फुटेज लिया और उन्हें प्रेस में लीक कर दिया। कोई विकल्प नहीं बचे होने पर नॉर्वे के प्रधानमंत्री ने एक प्रेस मीटिंग में ट्रोल्स के अस्तित्व के बारे में स्वीकार किया। फ़िल्म के अंत में ट्रोल्स के बारे में पूरी दुनिया जानती है।